हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग R O A R O prelims के सेकेंड पेपर यानी सामान्य हिंदी के टेस्ट सीरीज को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, आप लोग जानते हो कि यूपी पी एस सी यानी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा जो समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की वैकेंसी की परीक्षा ली जाती है, उसमें हमारे प्रीलिम्स में दो पेपर कराए जाते हैं, जिसमें फर्स्ट पेपर हमारा सामान्य अध्ययन का होता है, जिसके हम लोग दो टेस्ट सीरीज को सॉल्व कर चुके हैं। ये हमारा तीसरा टेस्ट सीरीज है दोस्तों, जिसमें हम लोग सामान्य हिंदी के टेस्ट सीरीज को सॉल्व करेंगे। तो चलिए दोस्तों, इसको लगाने से पहले थोड़ा सा हम लोग सिलेबस के बारे में जान लेते हैं। ये रहा हमारा सिलेबस दोस्तों सामान्य हिंदी का, जिसमें हमारे छः टॉपिक से केवल प्रश्न पूछे जाते हैं। प्रश्नों की संख्या साठ होती है और समय भी एक घंटे का दिया जाता है, आप लोग जानते ही हैं। जिसमें छः टॉपिक तत्सम एवं तद्भव, विशेषण एवं विशेष, विलोम यानी विपरीतार्थक शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द, वाक्य एवं वर्तनी शुद्धिकरण और पर्यायवाची यानी समानार्थी शब्द। इन छः टॉपिक से दोस्तों टोटल साठ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो हमारा जीएस प्रीलिम्स का सेकेंड पेपर होता है और ये साठ नंबर का होता है। माइनस मार्किंग दोस्तों हम लोग चर्चा कर ही चुके हैं कि इसमें वन बाई थ्री यानी थर्टी थ्री परसेंट की होती है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग क्वेश्चन एक को देखना शुरू करते हैं। सामान्य हिंदी टेस्ट सीरीज का हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों, जिसमें हम लोगों को नमक का तत्सम बताना है। तो दोस्तों विकल्प में लौन है, लावण है, नौन है और लवण है। थोड़ा सा समय इसमें हम लोग हम आपको भी देंगे दोस्तों, थोड़ा आप कॉमन सेंस लगाएं और पढ़े हुए जानकारी का दोस्तों टेस्ट सीरीज़ के जरिए अपने क्वेश्चनों को जांचें कि हमारे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन में हमें नमक का तत्सम रूप बताना है। तो क्या होगा दोस्तों? लवण। नमक का तत्सम रूप लवण होगा, यानी हमारा आंसर होगा यहाँ पे विकल्प नंबर डी, नमक का तत्सम रूप लवण होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो में हमें साखी का तत्सम रूप बताना है। साखी आप लोग परिचित हो गए दोस्तों, थोड़ा बहुत अगर कबीर दास के बारे में पढ़ा होगा, ठीक वहीं से दोस्तों थोड़ा सा कॉमन सेंस लगेगा तो आपका आंसर निकल आएगा। साखी शब्द जो कबीर दास की दोस्तों रचनाएं थी, तो उसमें साखी का मतलब क्या बोला गया है? साखी का मतलब बोला गया दोस्तों साक्षी, यानी हमारा आंसर होगा विकल्प नंबर ये, साखी का मतलब साक्षी। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन में हमें दोस्तों चतुष्कोण का तद्भव रूप बताना है। अभी तक हम लोग दोस्तों दो दो प्रश्न तत्सम के देखने हैं देखे हैं। अब हमें तीसरे क्वेश्चन में चतुष्कोण यानी चतुष्कोण का अब हमें तद्भव बताना है। तत्सम और तद्भव के बारे में थोड़ा सा हम लोग चर्चा करेंगे दोस्तों। आप लोग जानते हैं संस्कृत के शब्द जो कितने उतार लिए गए हैं वो तत्सम होते हैं, और इन शब्दों का दोस्तों प्राकृतिक अपभ्रंश अपहट के द्वारा जो दोस्तों एक अर्थ निकाला जाता है वो तद्भव में रखा जाता है। तो यहाँ पे हमें चतुष्कोण का तद्भव रूप बताना है। तो इसका आंसर होगा दोस्तों चौकोर, यानी हमारा आंसर होगा विकल्प नंबर बी, चतुष्कोण का तद्भव रूप होगा चौकोर। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार में दोस्तों क्वेश्चन है हमारा, हिंदी के तद्भव शब्द वह है जो। क्वेश्चन है हिंदी के तद्भव शब्द वह है जो, या ऐसा भी बोल सकते हैं कि हिंदी के तद्भव शब्द हुए हैं जो, कौन से शब्द? जो संस्कृत से प्राकृत अपभ्रंश में बदल, रूप बदलते हुए हिंदी में आए हैं, यानी हमारा आंसर होगा विकल्प नंबर डी, संस्कृत से प्राकृत अपभ्रंश में रूप बदलते हुए हिंदी में आए। इनका दोस्तों क्रम है संस्कृत, प्राकृत, अपभ्रंश, अपहट और हिंदी, लास्ट में हिंदी आता है दोस्तों। तो इस तरह से संस्कृत के शब्द जो के तो जो ले लिए गए हैं वो तत्सम होते हैं, हम लोगों ने चर्चा कर लिया। और वही सब दोस्तों संस्कृत से प्राकृत, अपभ्रंश, अपहट से होते हुए जो हिंदी में आए हैं उन्हें हम लोग तद्भव शब्द कहते हैं, यानी हमारा आंसर होगा विकल्प नंबर डी। तो यहाँ पे दोस्तों दोनों का अर्थ निकल आता है, संस्कृत के जो के तो जो शब्द ले लिए गए हैं, यानी जो विकल्प नंबर सी है ये तत्सम की परिभाषा है, और तद्भव की परिभाषा होगी जो विकल्प नंबर डी है, यानी संस्कृत से प्राकृत अपभ्रंश में रूप बदलते हुए हिंदी में आए हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर पाँच। पाँच नंबर क्वेश्चन है हमारा, एक तत्सम तथा एक तद्भव शब्द का जोड़ा। दोस्तों आपके R O R O prelims में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन दिए जाएंगे। हम दोस्तों टेक्स्ट सीरीज नंबर वन है इसलिए थोड़ा इजी क्वेश्चन दे रहे हैं, बाकी दोस्तों इसमें क्वेश्चन जो आएंगे वो जोड़े से संबंधित आएंगे, थोड़ा डिफिकल्ट बनाया जाएगा। ये क्वेश्चन भी दोस्तों अब काफ़ी कॉम्पिटिटिव पूछे जाते हैं। तो चलिए देखते हैं, एक तत्सम तथा एक तद्भव शब्द का हमें जोड़ा बताना है। पहला है धर्म कर्म, दूसरा है रात दिन, तीसरा है दोस्तों सी नंबर सूर्य चांद, और डी नंबर है स्वर्ग नगर, स्वर्ग और नरक। आप लोग थोड़ा इसमें ध्यान दीजिए, इसमें कौन सा शब्द है जो पहला शब्द तत्सम होना चाहिए और दूसरा शब्द तद्भव होना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा आंसर होगा दोस्तों सूर्य और चांद, सूर्य और चांद, यानी विकल्प नंबर सी। सूर्य एक तत्सम शब्द है और चांद एक तद्भव शब्द है, यानी हमारा आंसर होगा विकल्प नंबर सी। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः से दोस्तों पर्यायवाची से लिया गया है, हम लोग जानते हैं, सिलेबस को दे चुके हैं। छः टॉपिक से हमारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे सामान्य हिंदी में, R O R O prelims में, टोटल साठ प्रश्न जो आएंगे। तो चलिए दोस्तों छः नंबर क्वेश्चन, कनक का पर्यायवाची हमें बताना है। क्वेश्चन नंबर छः है। आप लोग कनक का दोस्तों अलंकार में भी पढ़ चुके हैं, आप यहाँ अपने विकल्प देखिए और अपना आंसर निकालने की कोशिश कीजिए। तो क्या होगा दोस्तों, कनक का यहाँ पर्यायवाची स्वर्ण होगा, यानी विकल्प नंबर बी, कनक का पर्यायवाची स्वर्ण होगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन।
सेवन नंबर क्वेश्चन है, तर्कस का पर्यायवाची बताना है, तर्कस का पर्यायवाची बताना है। तो धनुष तो होगा नहीं, आप यहाँ पे मत दोस्तों कंफ्यूज मत होइएगा। तर्कस का पर्यायवाची धनुष नहीं होगा, उपसंग भी नहीं होगा और तीर भी नहीं होगा। इसका पर्यायवाची होगा निसंग। क्या? निसंग। तर्कस का पर्यायवाची निसंग होगा। नेक्स्ट देखेंगे question number eight. Eight number question है, समान रूप से ठंडा और गर्म के लिए एक शब्द, यानी दोस्तों अनेकार्थी शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द जो हमारे टॉपिक हमारे सिलेबस में है वहाँ से क्वेश्चन है दोस्तों। समान रूप से ठंडा और गर्म के लिए एक शब्द बताना हमें, वाक्यांश के लिए एक शब्द का ये पहला क्वेश्चन है हमारा। तो क्या होगा? अतिशीतोष्ण होगा नहीं, क्योंकि अतिशीतोष्ण का मतलब है बहुत अधिक ठंडा, उसके लिए दोस्तों एक शब्द होगा अतिशीतोष्ण। ग्रीष्म और शीतोष्ण होगा नहीं, शीतोष्ण केवल होगा नहीं, क्योंकि शीतोष्ण केवल शीत है और ग्रीष्म, ग्रीष्म और शीतोष्ण यानी गर्मी और ठंडी जो दोनों हो उसके लिए कहा जा रहा है। लेकिन यहाँ पूछा जा रहा है दोस्तों समान रूप से जो हो, यानी समान रूप से ठंडा हो और गर्म के लिए एक शब्द, तो होगा समशीतोष्ण, यानी हमारा आंसर होगा यहाँ पे विकल्प नंबर डी। अगला देखेंगे question number nine. Question number nine भी दोस्तों वाक्यांश के लिए एक शब्द से लिया गया है। क्वेश्चन है, पैरों से लेकर मस्तक तक के तक के लिए एक शब्द, पैरों से लेकर मस्तक तक के लिए एक शब्द। तो ये नंबर विकल्प है आपाद मस्तक। दोस्तों यही आपका आंसर होगा। पैरों से लेकर मस्तक तक के लिए एक शब्द है आपाद मस्तक। आजान बाहु होगा नहीं, नवजात होगा नहीं, द्रुतगामी होने। आजान बाहु आप जानते हैं जिनकी भुजाएं लंबी हों उनके लिए आजान बाहु कहते हैं। और पैरों से लेकर मस्तक तक के लिए एक शब्द है वो है आपाद मस्तक, यानी विकल्प नंबर ये। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर दस। दस नंबर क्वेश्चन है हमारा, जो पृथ्वी के हाल जानता हो के लिए एक शब्द, जो पृथ्वी के हाल जानता हो उसके लिए एक शब्द। ये नंबर विकल्प है पृथ्वी के मध्य को जानना, ये होगा नहीं, पृथ्वी के मध्य से क्या मतलब पृथ्वी के हाल को जानना यहाँ पूछा गया है। सेकंड नंबर बी नंबर भूगर्भ शास्त्री, ये हमारा आंसर होगा दोस्तों। भूगर्भ शास्त्री को ही पृथ्वी के हाल जानने वाला जो होता है उसको भूगर्भ शास्त्री कहते हैं, भूगर्भ ज्ञाता कहते नहीं, ऐसा शब्द नहीं है। और भूगर्भ विज्ञानी यहाँ पर होगा नहीं। तो यहाँ पर हमारा आंसर कौन सा होगा दोस्तों, जो पृथ्वी के हाल जानता हो उसके लिए एक शब्द, तो भूगर्भ शास्त्री, यानी आंसर होगा हमारा विकल्प नंबर बी। दोस्तों हम क्वेश्चन और आंसर्स को बार बार रिवीजन करते हैं, आप इनको कंठस्थ होकर कॉन्सन्ट्रेट होकर सुनिए ताकि आप लंबे समय तक इन क्वेश्चन से, इन प्रश्नों से आप प्रिपेयर रहें अपने एग्जाम देने के लिए। चलिए अलेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। शुद्ध वर्तनी, हमारा तीसरा टॉपिक दोस्तों वर्तनी से है।
तो यहाँ का उसका क्वेश्चन है दोस्तों, क्योंकि ये एक टेस्ट सीरीज है इसलिए इसमें आपको सारे तरह के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और उनका लेवल भी जो उसमें पूछा जाता है ठीक उसी तरह का लेवल से दोस्तों क्वेश्चन बनाए गए हैं। तो चलिए दोस्तों शुद्ध वर्तनी का चयन करें। हमारे पास चार शब्द हैं, पुनर्जागरण, पुनर्जागरण, पुनर्जागरण और पुनर्जागरण। दोस्तों कहने में एक जैसा लग रहा है एक छोड़ के, लेकिन शुद्ध शब्द कौन सा होगा जो है शुद्ध वर्तनी इसमें। तो हमारा यहाँ पर आंसर होगा, थोड़ा आप भी ध्यान दीजिए, विकल्प नंबर ये पुनर्जागरण। इसमें दोस्तों जा पे आधा लग आधा रा लगता है और जा पर अंगमता जा बनता है, यानी हमारा आंसर होगा यहाँ पे विकल्प नंबर ये पुनर्जागरण। ये ये का जो विकल्प हमारा है वही शुद्ध बनेगा। बाकी ये पुनर्जागरण, ये पुनर्जागरण और ये ये होगा नहीं, क्योंकि इसमें बड़ा मात्रा और इसे ना पे आधार रा लगा हुआ है और शुद्ध शब्द हमारा होगा इसमें पुनर्जागरण, विकल्प नंबर ये। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह हमारा है शुद्ध वर्तनी। ये भी दोस्तों वर्तनी से लिया गया क्वेश्चन है। पहला वर्ड है तत्कालीन, दूसरा है तत्कालीन, तीसरा है तात्कालीन और डी नंबर विकल्प है तात्कालीन। हमें शुद्ध बताना है इसमें कौन सा होगा। तो इसमें दोस्तों हमारा शुद्ध कौन सा होगा, आप लोग भी ध्यान दीजिए। तो शुद्ध होगा दोस्तों विकल्प नंबर ये तत्कालीन। शुद्ध शब्द होता है तत्कालीन, यानी हमारा आंसर होगा विकल्प नंबर ये। दोस्तों थोड़े से बेसिक बात और हम लोग करेंगे। जीएस प्रीलिम्स, आप जीएस में फर्स्ट पेपर जो हमारा 140 क्वेश्चंस का पूछा जाता है, आप उस पर पूरा जोर लगाइए, क्योंकि प्रीलिम्स दोस्तों क्वालिफाई करना पूरा का पूरा दारमदार जीएस पे है। हिंदी के क्वेश्चन दोस्तों 60 पूछे जाते हैं, आप लोग जानते हैं। इसमें अगर आप मीडियम मेहनत करते हैं तो 50 आ जाते हैं, लेकिन 55 प्लस आपको लाने हैं। थोड़ा इसमें भी दोस्तों गंभीरता बरतने की ज़रूरी है। और इसके साथ दोस्तों हम ये कहना चाहते हैं कि ठीक मेंस में क्वेश्चन दोस्तों यही और थोड़ा सा आपको यस से और अन्य थोड़ा सा क्वेश्चन दोस्तों बढ़ जाते हैं, बाकी टोटल क्वेश्चन आपको यहीं से मेंस में भी मिलेंगे, इसलिए आप इसको मेंस की दृष्टि से भी प्रिपेयर कीजिए। आगे देखेंगे थर्टी नंबर क्वेश्चन है हमारा, वाक्यांश के लिए एक शब्द से लिया गया क्वेश्चन है दोस्तों। क्वेश्चन है पलक गिरने में लगने वाला समय के लिए एक शब्द बताना है। पलक गिरने में लगने वाला समय, तो क्या कहते हैं दोस्तों, निमिष, यानी हमारा आंसर होगा विकल्प नंबर सी। नेक्स्ट देखेंगे forty number question. Forty number question में हमें सन्यासी का पर्यायवाची बताना है। सन्यासी का पर्यायवाची, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। तो क्या होगा, भिखारी होगा नहीं, ब्राह्मण होगा नहीं, सती होगा नहीं, यति होगा। क्या होगा, यति होगा, यानी विकल्प नंबर ये, सन्यासी का पर्यायवाची यति होगा। नेक्स्ट देखेंगे fifteen number question. Fifteen number question में हमें पर्यायवाची का ही क्वेश्चन है दोस्तों, जिसमें हमें कटाक्ष का पर्यायवाची बताना है।
कटाक्ष का पर्यायवाची फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है। तो क्या होगा दोस्तों? कांटेदार होगा नहीं, संकेत होगा नहीं, इशारा होगा नहीं। कटाक्ष का पर्यायवाची होगा तिरछी नजर। कटाक्ष का पर्यायवाची होगा तिरछी नजर नजर। नहीं देखेंगे sixteen number question. Sixteen number question है, अपकार का विलोम बताना है। आप लोग सिलेबस में देख चुके हैं दोस्तों, पर्यायवाची पर्यायवाची के बाद आपका विलोम लगा हुआ है। छह टॉपिक से केवल क्वेश्चन पूछेंगे जाएंगे। तो चलिए अपकार का हम लोग विलोम बताते हैं क्या होगा दोस्तों, आप लोग भी ध्यान दीजिएगा। क्षति होगा नहीं, अनुपकार होगा नहीं, हानि होगा नहीं, इसका आंसर होगा उपकार, यानी विकल्प नंबर सी, अपकार का विलोम होगा उपकार। नेक्स्ट देखेंगे सेवनटीन नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन है त्याग का हमें विलोम बताना है, निम्न में त्याग क्या विलोम बताइए। तो क्या होगा दोस्तों, आप लोग भी ध्यान दीजिएगा। लेना होगा नहीं, स्वीकार करना होगा नहीं, अस्वीकार करना होगा नहीं, त्याग का विलोम होगा ग्रहण। त्याग का विलोम होगा ग्रहण, यानी त्याग करना, ग्रहण करना, तो विकल्प बी। अगला देखेंगे एट्टीन नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन है अरुण का पर्यायवाची बताना है। एट्टीन नंबर क्वेश्चन में हमें अरुण का पर्यायवाची बताना है, आप लोग भी ध्यान दीजिएगा दोस्तों। तो क्या होगा? कुक्कुट होगा नहीं, प्रातःकाल होगा नहीं, कमल होगा नहीं, अरुण का पर्यायवाची होगा सूर्य। क्या दोस्तों? सूर्य, यानी हमारा आंसर होगा विकल्प नंबर डी। नेक्स्ट देखेंगे नाइनटीन नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन है राजमहल के अंदर का भाग के लिए एक शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द से क्वेश्चन है। राजमहल के अंदर का भाग को क्या कहते हैं? तो अंतेवासी कहते नहीं, अंतेवासी यहाँ होता नहीं दोस्तों, अनंतपुर भी नहीं होगा, अंताचल भी नहीं होगा, अंतःपुर होगा। क्या होगा? अंतःपुर। एक बार इसको फिर रिवीजन करेंगे, विकल्प काफ़ी कॉम्पिटिटिव है। राजमहल के अंदर के भाग को अंतेवासी कहते नहीं है, पहला गलत हो जाएगा। अनंतपुर भी नहीं होता, अंतचल भी नहीं होता, यहाँ होता है अंतःपुर। राजमहल के अंदर का भाग को अंतःपुर कहते हैं। नहीं देखेंगे ट्वेंटी क्वेश्चन और आज के इस टेस्ट सीरीज का लास्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है दोस्तों, कुरूप का शुद्ध विलोम शब्द है। कुरूप का शुद्ध विलोम शब्द हमें बतानी है। तो मनोहर होगा नहीं, मनोग होगा नहीं, सुदर्शन होगा नहीं, कुरूप का शुद्ध विलोम शब्द होगा स्वरूप, यानी विकल्प नंबर डी। इस तरह से दोस्तों हम लोगों ने R O R O prelims के सेकंड पेपर का फर्स्ट यानी टेस्ट सीरीज नंबर वन सामान्य हिंदी का सॉल्व कर लिया है। दोस्तों आप इन टेस्ट सीरीज़ को अच्छी तरह से सॉल्व करें व इनका रिवीजन करें ताकि आप क्वेश्चन कैसे सॉल्व करने हैं इस चीज़ से अभ्यस्त हो सकें और एग्जाम में प्रीलिम्स क्वालिफाई कर सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम अपने अगले टेस्ट सीरीज़ के साथ जो हमारा सामान्य अध्ययन यानी जीएस का होगा। थैंक्स फॉर वाचिंग.